नमस्कार। दोस्तों, आज एक नवभारत टाइम्स का आर्टिकल पढ़ा और इसको पढ़कर बस इतना ही पता, इतना ही समझ में आता है कि वामपंथी जो खेल है वो बहुत ज़ोर शोर में चालू हो गया है। देखिए, आप इसकी हेडिंग देखिए, इसकी हेडिंग है, हिंदी फिल्मों के बॉयकॉट से किसे हो रहा है फ़ायदा, क्योंकि वो चाहता है ख़त्म हो जाए बॉलीवुड। यानी एक प्रकार से जो लोग इस हिंदी फिल्मों को, जो बॉलीवुड की फिल्मों को बॉयकॉट कर रहे हैं किसी भी कारणवश, कारण यही है कि जो बॉलीवुड है वो हमारी संस्कृति सभ्यता का विनाश कर रहा है। जो बॉलीवुड है वो हिंदू धर्म को बार-बार टारगेट करके बार-बार हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को आहत करता है। लेकिन अब ये जो नवभारत टाइम्स और, और भी जो कई सारे मीडिया हाउस होंगे वो लग जाएंगे इनकी पैरवी में, इनको बचाने की कोशिश में। और देखिए कितना बड़ा आंकड़ा दिखाया है कि ये इतना बड़ा आंकड़ा है और इतना कमाई हमें बॉलीवुड ने दिया। बॉलीवुड ने भले ही इतनी कमाई दी हो, लेकिन कहाँ से दी? हमसे ही लेके दी ना, हमसे इतनी बड़ी कमाई लेके दी, लेकिन हमारी ही भावनाओं को आहत करते हैं, हमें ही धोखा देते हैं, हमारी ही संस्कृति का ये विनाश करते हैं, नंगाई परोसते हैं, अश्लीलता परोसते हैं, इतनी गंदगी ये परोस परोस के हमारे बच्चों के जीवन को बर्बाद करते हैं, हमारे युवाओं को भ्रष्ट करते हैं। और फिर ये कहते हैं कि तुम्हें देखनी हो मूवी तो देखो, नहीं तो मत देखो।
ना आप जा रहे हो ना फ़िल्म देखने तो मत जाओ।
और अभी आपने अर्जुन कपूर का भी स्टेटमेंट सुना ही होगा
वो गलती कर दी कि हमने साइलेंस रखा था, वो हमारी शराफत थी और उसका एक एडवांटेज ले गया कि हमारी कमजोरी थी।
कि भाई अब वो हमें ही धमकी दे रहे हैं, अब वो पब्लिक को ही धमकी दे रहे हैं, हमें ही सबक सिखाना चाह रहे हैं। तो ये बॉलीवुड की सच्चाई यही है। कहने की बात केवल इतनी सी है कि अब चारों तरफ से ये बॉलीवुड वाले कोशिश करेंगे कि किसी भी प्रकार से हमें भावनात्मक रूप से या अलग-अलग वामपंथी षड्यंत्र लगा के और इन बॉलीवुड के खिलाफ जो हम हुए हैं, हमें फिर से बॉलीवुड के सामने ले जाए। लेकिन ध्यान रहे, हम बहुत समय बाद जागे हैं और अब सोना नहीं है। इस बॉलीवुड ने हमारी संस्कृति का बहुत विनाश किया है, हमारे देश के युवाओं को बर्बाद किया है, उनके चरित्र का हनन किया है और हमारे हिंदू धर्म को तो इतना इन्होंने बदनाम किया है कि हमारे ब्राह्मणों को, साधु संतों को, हमारे देवी देवताओं को किसी को नहीं छोड़ा। इसलिए अब किसी भी हाल में इस बॉलीवुड को वापस खड़े नहीं होने देना और कसम खा लेनी है बॉलीवुड मुक्त भारत की। और इन लोगों को अब इनकी असली औकात दिखानी बहुत आवश्यक है, क्योंकि ये किस प्रकार से गंदगी परोसते हैं ये हम सब ने देखा है। इसलिए अब इन्हें सबक सिखाना होगा और किसी भी हाल में अब हमें इनका गुलाम नहीं बनना, किसी भी हाल में अब हमें मूर्ख नहीं बनना और बॉलीवुड को पूरी तरह बॉयकॉट करना है। Boycott Bollywood forever. जी हाँ, हमेशा हमेशा के लिए इस बॉलीवुड का बॉयकॉट अब हमें किसी भी हाल में करना ही है।
दुनिया में पहली बार एक चूत से दो चूतिया निकली, जिन्होंने एक चूतिया चैनल पे एक चूतिया शो बनाया, जहां हजारों चूतियों ने ऑडिशन किया, जिनमें से 20 चूतियों ने चूतिया कंट्रीज में जाके अपना चूतिया कटाया और 100 करोड़ चूतिया ऑडियंस को चूतिया।